दोस्तों, मेरे घर वालों ने मुझे भागा दिया है, भाइयों ने मेरे को मेरे फार्म से भगा दिया। अब यही मेरा घर है, यहीं पर रहना है, यहीं पर खाना पीना है। दोस्तों, अब अपने फार्म पर नहीं जा पाऊँगा, हमको लोग खदेड़ दिए हैं। ऐसा कुछ नहीं है मेरे दोस्तों, ये कोई बात नहीं है। फार्म से भगाया गया हूँ इसलिए कि अभी खेत में देख सकते हैं पैसा कमाने में लगा हुआ हूँ। बाजरा का कटाई चल रहा है दोस्तों, तो आज इसी के ऊपर वीडियो है। तो बाजरा का खेत कटिंग हो रहा है, देख सकते हैं। और बाजरा का खेत के लिए अब दो चार दिन के लिए मैं बाजरा के खेतों में आ गया हूँ। फार्म पर भाई सब हैंडल करेंगे और सोचा थोड़ा सा मजाक कर लिया जाए। तो चलिए वीडियो में बने रहिए और आप सभी को वीडियो आगे दिखाते हैं। चलिए वीडियो में बने रहिएगा और देखिएगा वीडियो में जो भी कुछ है किसान के बारे में मज़ा लीजिएगा। और देखिए खेत में रहने के लिए ऐसे ही मचान पर रहते हैं हम लोग, खेत में ये सब व्यवस्था बना के रहा जाता है। तो दोस्तों किसान जब होते हैं उनको कितना कैसे कैसे रहना पड़ता है, ये जो किसान होगा वही समझेगा। चलिए वीडियो को पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार मित्रों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sudha dairy media में। दोस्तों आज हम फार्म पर नहीं हैं, फार्म से बाहर हैं और आप लोग को कुछ दिख रहा होगा मेरे पीछे। और सबसे पहले बता देना चाहता हूं कि मैं आ चुका हूं अपने खेत में और खेती बाजरा का हुआ है, बाजरा का कटिंग चालू हो चुका है और देख सकते हैं बाजरा कितना अच्छा है। दोस्तों आप सोचते होंगे केवल गाय पालते हैं, लेकिन सब काम करते हैं, किसान है तो सब करना पड़ता है। इस औजार को आप क्या बोलते हैं, इसको आप क्या बोलते हैं, ये प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। हमारे यहाँ इसको हंसुआ बोलते हैं। हंसुआ जो कोई भी सामान काटने का काम आता है खेती में। तो चलिए वीडियो थोड़ा सा खेतों के ऊपर बनाएंगे, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो थोड़ा लास्ट तक देख लीजिएगा। दो चार चीज़ें अच्छी अच्छी जानकारियाँ है, क्योंकि dairy farm से रिलेटिव होता है जब वीडियो, तो उसी में dairy farm के साथ फार्मिंग भी आता है, खेती का काम, तो सब चीज़ होना चाहिए साथ में। तो बैक कैमरा करके आप लोग को दिखाता हूँ। और मैं खेत में अब तीन चार दिन से लगातार खेती में हूँ, जो खेत में बाजरा का कटिंग चालू हो गया है, तो कटाई भी हो रहा है, तो मेरे को साथ साथ में कटिंग करना पड़ता है। खैर तीन मजदूर हैं काटने के लिए लेडीज, और हम दो लोग हैं, तो कटिंग चालू है बाजरा का। तो आप लोग वीडियो देखिए लास्ट तक, दिखाता हूँ कैसा मेरा बाजरा है पहले ये। तो दोस्तों बैक कैमरा करके आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर रोड पर गाड़ी मेरी खड़ी है और इधर खेत, ये सारा खेत अपना है बाजरा का। ये खेत देख सकते हैं कितना अच्छा खेत हुआ है, बाजरा ऊपर वाले का दया है। और देख सकते हैं कितना अच्छा हुआ है, जितना दूर में ये बाजरा दिख रहा है सब, जहाँ तक ये टोटल खेत अपना है। बाजरा लगभग बहुत सारा लगाए हैं अपना बाजरा, पूरा खेती मतलब ये बजड़े अपने खेत के अंदर ये पोल इतना बड़ा बिजली विभाग का खंभा है और खेत है। आप लोग को दिखाने चाहता हूँ खेती कैसी हुई है पूरा पहले। अब थोड़ा सा दोस्तों अपने बात करते हैं खेती। मैं बार बार वीडियो बनाता हूँ तो उसमें एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप dairy farm शुरू करते हैं तो उसके साथ साथ खेती भी ज़रूरत है। खेती होगा तो ही मज़ा आएगा। खेती के साथ साथ dairy farm बहुत बढ़िया चीज़ हो जाता है और उसका नतीजा है कि हमारे पास खेत, ये देखिए कैसे खेती हुआ है। अब हमारे खेत में बाजरा लगभग 100 से 120 कुंटल बाजरा हो जाएगा। तो अगर जोड़ के बैठे तो चोकर जो खिला रहे हैं हम तेरह सौ रुपये का पचास किलो, तो छब्बीस सौ रुपये का एक कुंटल चोकर जो खिला रहे हैं, चोकर के जगह हम बाजरा का आटे खिलाएंगे, दलिया खिलाएंगे। ये इतना बेस्ट है कि शरीर बढ़ाने के लिए, फैट गाय का जो शरीर का फैट है और बॉडी मेंटेन के लिए बहुत बढ़िया सोर्स है। प्रोटीन बहुत हाई प्रोटीन होता है बाजरा में और सर्दी के मौसम में पशु ही नहीं आदमी भी खाता है। और यही सब अपना खेत में बाजरा है, तो बाजरा इसके लिए लगाए हैं। धान भी बहुत सारा हुआ है और बजड़े का जो डंठल है इसको भी हम लोग खिलाते भी है पुआल के साथ मिला के, और अनाज भी खिलाते हैं। तो लोग बोलते हैं बाजरा से दूध कम होता है, लेकिन मेरा मानना है ठंडी में अगर बाजरा खिलाते हैं तो दूध नहीं कम होता है। दोस्तों यहाँ पर हमारी गाड़ी भी खड़ी है, ट्रैक्टर। ट्रैक्टर पर यही से घास भी जाएगा जो बजरा कटिंग हो रहा है, तो इसका ही नीचे का भाग जो है ड्राइवर लोड कर रहा है। हम लोग खाना खा रहे थे, खाना खा के सोचा डायरेक्ट वीडियो बना दूं। तो दोस्तों आप भी कभी खेती किए हैं कि नहीं किए हैं, और ऐसा हंसुआ से खेत काटे हैं कि नहीं काटे हैं, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। हमारा ये <laughs> लोग बोलते हैं कि मतलब dairy farm में मेहनत कम है, dairy farm के साथ साथ मेहनत बहुत है, नौकरी से लेकिन अच्छा है, नौकरी से अच्छा है, क्योंकि नौकरी जब करते हैं तो नौकर बन जाते हैं और छोटा मोटा बिजनेस जो भी करते हैं तो उसमें छोटा ही मालिक सही मालिक बन कर रहता है। और ये देखिए कटिंग हुआ है बजरा अपना सब इधर ऐसे पहले कटिंग होगा, फिर इसका बाल का पहले बजड़े का कटिंग होगा, फिर बाल को काटेंगे, इससे अलग करेंगे अनाज वाला हिस्सा, फिर सब अलग अलग करके जाएगा और तब जाके इसको अब यहाँ से जाएगा, तब इसको थ्रेसिंग होगा, बजड़े का थ्रेसिंग होगा, फिर जाके थ्रेसिंग करने के बाद ये बजड़ा खाने के लायक या गाय को खिलाने के लायक। हमारी ये स्वराज आठ सौ पचपन ट्रैक्टर फार्म की है। तो ये बजरा का देखिए इसमें पूरा डंठल और दाना के साथ लोडिंग कर दिए हैं, क्योंकि ये दूसरे खेत में गाय बर्बाद की थी वो वाला है, डायरेक्ट पूरा काट के लाद दिए। अब यहाँ वाला जो है इसको पहले अनाज को अलग करेंगे और सब कुछ अलग करके लोड होगा। तो चलिए थोड़ा सा अब यहाँ से चलने के बाद फार्म पर जाएंगे और इसी में थोड़ा सा फार्म का अपडेट दे देंगे, फिर वीडियो एंड करेंगे। और वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। सभी को जय श्री राम, जय श्री राधे।
सभी लोग आराम कर रहे हैं, दोपहर हुआ है तो खाना खाने के बाद आराम हो रहा है, फिर उसके बाद अब काम चालू होगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो इसमें ज्वाइन करते हैं फार्म से, और जैसा होगा अपडेट देते रहेंगे। सभी को जय श्री राम, जय
नहीं है रात भर नाच के पैसा बटोरेली। <laughs> उ गइल आइल बड़ो ढाठावा थोड़े लाद के ले जाई।